मैं प्रोफेसर सविन सिंग, आज इस रिवीजन सिशन में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ. I, प्रोफेसर सविन सिंग, welcome all of you today on this रिवीजन सिशन. कल हम लोगों ने वाकर सर्कुलेशन, दक्षणी दोलन और एलनीनो इवेंट पर चर्चा की थी. Saturday, we discussed about वाकर सर्कुलेशन, सदन आसिलेशन और एलनीनो इवेंट. आज इस सिशन में हम देखेंगे कि इस परिघटना का स्थानी प्रादेशिक छेत्रों पर के मौसम पर और उनके आर्थिक क्रिया कलापों पर क्या प्रभाव पड़ता है. Today, we will see what type of impacts on the weather conditions and economic conditions of the affected areas at local and regional level. वाकर सर्कुलेशन, सदन आसिलेशन और इनसो हम शाट में कहें इनसो की नार्मल दसा में भूमद रेखी उश्र कटिबंधी पुर्भी प्रसांत महसागर में अर्था दक्षणी अमेरिका के पस्चमी तट खास कर पेरु तट के पास उच्वाइदापकी स्थिती होती है. यहां पर वायू उपर से नीचे आती है। और समुदरी सतह के नीचे से ठंडी जलरासी उपर आती है। इसके साथ पोशक तत्व भी हुआ है। पर आते हैं। और व्रिद्धी में बहुत जादा बिस्तार हो जाता है। और यह प्लांक्टन जो है वो मचलियों के खाद्यपदार्थ है। और पेरु तट के पास एक बिस्त प्रकार की मचलियों होती है। इसकी बाजार में कीमत बहुत अधिक होती है। और यह प्रकार है अंकोवी मचलियों की। There is a special type of fish called अंकोवी that is caught along the Peruvian coast and this अंकोवी fetches much more value because it has carries more foreign market value। अब इस nutrients in nutrients के आने से चूंकि प्लांक्टन में बृद्धी होती है। इसलिए मचलियों में भी काफी बृद्धी होती है। लेकिन इस सामान्य दसा में मत से उत्पादन तो बढ़ जाता है। लेकिन पेरू के पश्मी तट पर सूखे की सिती उत्पन हो जाती है। दो देर इस नुख्रीज इन फिस प्रोडक्शन बट देर इस ड्राई कंडिशन अलंग दपेरूबियन कोस्ट and that adversely affect agriculture अता है पेरू के पश्मी तट पर सूखा होने के कारण कुरुशी बुरी तरह से प्रभावित होती है। उत्पादन घट जाता है। लेकिन जब और उसम है ये वहाँ पेरू के रहने वाले लोग एक उपर सर करके बादलों की तरफ प्रार्थना करते हैं कि ओ गाड ब्रिंग रेन ब्रिंग रेन ब्रिंग रेन ब्रिंग रेन अब देखिए जब अल्निनो प्रभावित होती है तो नार्मल दसा में विपरीति सिती उत्पन हो जाती है। वेन अल्निनो डॉमिनेट्स वेन अल्निनो इवेंट इस डॉमिनेंट देर इस रिवर्सल इन नार्मल कंडिशन। अर्थात पूर्भी भूमद रेखी ये उश्रकट बंधी ये प्रसांत महासागर छेत्र में अर्थात डक्षणी अमेरिका के पश्मी तट के पास जो है गरम जलरासी आती है निमनवाइदा बनता है हवा यहां गरम हो करके ऊपर उठती है ठंडी होती है और काफी वर्षा होती है बाहत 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 होती है. Agriculture is revived and there is a rich harvest of cotton, coconut and banana. तो चुंकि बरसात अधिक होती है आर्द मौसम हो जाता है जिस कारण कपास, नारियल और केला की खेती में आसातीत ब्रिद्ध होती है. लेकिन एक और बड़ी इसका दूस्परिणाम होता है और वह है biological disaster पन हो जाता है. There is a very bad impact of this l-nino phase in the form of biological desert, biological desert and biological disaster in the oceanic water along the Peruvian coast. एक जैविक मरुस्थल और जैविक आपदा उत्पन हो जाती है कैसे? यह जब नीचे से इस अवस्था में नीचे से ठंडी जल्राज का आना बंद हो जाता है. जिसका नीचे से उपर पोशक तत्वाने बंद हो जाते हैं. अतह मचलियों के खाद्पदार थर्थात प्लैंगटन में बहुत तेजी से अवनती हो जाती है, ब्रिद्दिवन की रुख जाती है, बहुत शिकुड जाते हैं वो और इसलिए मचलियों में भुखमरी पैदा ह हो जाती है, since the nutrients do not reach the ocean surface because the upwelling of cold sea water has been stopped and therefore plankton growth is adversely affected and there is starvation in the fishes or many of the fishes die of starvation. और इस तरह से अधिकांस मचलियां भुखमरी से मर जाती हैं और खास करके अंकोवी मचली की बहुत छती होती है और एक और रोग भी उत्पन हो जाता है वहाँ पर महमारी के रूप में जिसे ग्वानो डिजीज कहते हैं, तो the fishes die of starvation as well as because of guano epidemic and therefore the fishing industry is adversely affected and phenomenally reduced. इस तरह से पेरू में मत सिवत पादन तेजी से घड़ जाता है जिनके आर्थिक स्थिती पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है. इसके विपरीत जब एल्निनो प्रभावी होती है तो दक्षणी पूर्भी एसिया में तो वर्सात होती है. लेकिन नार्मल दसा में जब पेरू के पश्मी तट पर एल्निनो प्रभावित नहीं होती है तो उस समय की इस्थिती में जब एल्निनो प्रभावित हो जाती है नार्मल कंडिशन के विपरीत इस्थिती में तो एक एल्निनो सब सर्फेस सी करेंट भी होती है जो 30 अंसे 35 अंसक्षांस के बीच में दक्षडी अमेरिका के पश्मी तट के सारे होती चलती है और ये अमेरिका के दक्षड में वेस्टन के माध्यम से हिंदमा सागर के दक्षडी भाग में आ जाती है और इस वाम करेंट ब्रिंक्स वाटर इंफ्लोएंस बाई वेस्टन डिफ्ट करेंट तो दी सदन पार्ट अफ इंडियन ओसन डियूरिं विंटर सीजन जिस कारण वहां का वुच्च वाइदाप कमजोर हो जाता है और मांसून कमजोर हो जाती है एलिनो इंपक्ट कहते हैं दक्षणी पूर्वी एसिया में जहां पर सूखा पड़ता है भारत में बांगला देश में इंडोनेसिया में एनि दक्षणी पूर्वी एसिया में और इसका सबसे बड़ा दुस्प्रभाव इंडोनेसिया में होता है जहां फारेस्ट फायर होत जहां जंगलों में भीशन आग लग जाने से बनों का नुक्सान होता है। इस तरह से आपने देखा कि एल्लिनों के प्रभावी होने पर जो है पेरू तट के पास बाइलाजिकल डिसास्टर हो जाता है। तस प्राजिकल देखान हो जाता से एल्लिनों के लिझा ए psychopath देखा घल्लिनों के लेखेशν आप लिऑम देख़ घजका होन छोड़िकल देखाव जार Annika सामे के प्र्य। घूलों के लिड़ी का संगता है। ले One side there is a forest fire and the other side there is a biological disaster. These are the impacts of southern oscillation, walker self-circulation and Illinois impact. आगे अब हम मानसून पर चर्चा करेंगे कल से और चुँकि यह बहुत बड़ा टॉपिक है तो हम इस पे चार लिक्चर देंगे. एक, thermal concept of origin and mechanism of monsoon. Two, dynamic concept of origin and mechanism of monsoon. Third, modern concept of origin and mechanism of monsoon. Four, the origin and mechanism and operation of monsoon over Indian subcontinent. Thank you very much. Okay. Thank you.